बिंड अधियारी खुर्द में पुरानी रंजिस को लेकर गोली बारी सामने आई है जिसमें युबक को गोली लगी है जिसके बाद युबक को गंभीर हालत में गोली रिफर किया गया है दरसल मामला बिंड जले के अधियारी गाउं का है जहां दो पक्षों में सफाई को लेकर विबाद हुआ है और अवैध हतियार से गोलाबारी की गई है जिसमें 28 वर्षी युवक किष्ण अवतार सें सिकरवार पिता वीरंद सें सिकरवार को गोली लगी है जिसे गंभीर हालत में गवालिया रिफर किया गया है बहीं कोर सिकरवार ने बताया कि पुरानी दंजिस के चलते दो परिवारों में रडाई हुई है और यह मामला सामने आया है फिलाल पुलिस ने मामला दर्ज करते हुए जान सुरू कर ली है और मौके पर पुलिस बल तैनात हो गया है हमारे जितने परिवार के लोग बहार रहते हैं से मैं भी बहार रहता हूँ हुआँ छोटा भाई जी मैनेजर है क्रशन अबतार चिंग से घरवार ये इस जी ओ कमपनी में है चिप्पूरी पोस्टिंग है मैनेजर है वो सभी लोग घर में आई हुए थी कल सुद्धदा का कारेकरम हुआ आज बैटके तेरभी का सुनुषित कर रहे थी वहां गंदगी हो रखी एक परिवार है जो हमारे घर के बगल से ही बाजू से ही लगा हुआ अंका घर है संटु गुर्फ रिशालचीन, करंचीन और पीलून का नरके का नाम है गनोध है ये चार पांच लोग वहां थे तो इनोंने वो सफाई नाली सफाई हो रही थी तो सफाई कर वो जगह साफ करने के उस पर लगों से इनोंने काली प्रश पहना चालू किया तो थोड़ी देर बाद ह मैं जाके बादरूमे नहाने लगा मैं ठीक से कपड़े भी नहीं बदल पाया तक आवाज आई फाईरेंगी मैं दोड़ के गया ऐसे इसी तरह के कपड़ों में मैं दोड़ के गया तो देखा एक गोली इसको लग चुकी थी पेट के आथ के नीचे यहां गोली लगी यह ज चुका थी जोर जोर से चिला रहा थी सारे लोग इदर चितर इदर हो रहे थे दूसरी फैरी उसमें मेरे पास की तो मेरे मेरे बाजू से निकल गी